Of you. VINAYAK PARAMEDICAL INSTITUTE में आपका मोस्ट वेलकम है। हम पढ़ रहे हैं फंक्शन ऑफ किडनी और उन्हीं के अंदर एक उनका फंक्शन होता है यूरिन फॉर्मेशन। क्या फंक्शन होता है? Urine formation. Urine formation, urine formation, ठीक है। यूरिन फॉर्मेशन का मीन्स है कि आपकी जो नेफ्रॉन है वो क्या काम करती है? फिल्ट्रेशन। नेफ्रॉन है वो क्या काम करती है? फिल्ट्रेशन करके, फिल्ट्रेट करके, फिल्ट्रेट करके क्या करती है? वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालती है, वेस्ट प्रोडक्ट को बाहर निकालती है। और जो वेस्टेज को बाहर निकालती है वो किसे क्या बोलते हैं? यूरिन। क्या बोलते हैं उसको? यूरिन बोलते हैं, ठीक है। तो हम यही चीज पढ़ेंगे इनके अंदर कि यूरिन कैसे बनाती है, ठीक है, कौन सा ऑर्गन क्या क्या काम करता है, ये चीज हम यहाँ पे क्या करेंगे, उनके बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, सबसे पहले नेफ्रॉन बनाते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं? नेफ्रॉन बनाते हैं। नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर तो पड़ी हुई है आपकी, ठीक है। हाँ, नेफ्रॉन के अंदर ये कौन सा है? बाउमन कैप्सूल। कौन सा है? बाउमन कैप्सूल, ठीक है। ये कौन सा है आपकी? पीसीटी। ये कौन सा है आपकी? पीसीटी। और ये कौन से है आपकी? डीसीटी। ये डीसीटी आ गई। और यहाँ पे है आपकी कलेक्टिंग डक्ट। कौन सी है? Collecting duct. और ये क्या है? लूप ऑफ हेनले। क्या है? लूप ऑफ हेनले, ठीक है। अब इसके बाद में यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे क्या आता है आपकी, यहाँ पे अफरेंट और इफरेंट आर्टेरियोल्स आते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले यूरिन फॉर्मेशन की अगर बात करते हैं तो इसमें तीन प्रोसेस होती है। इसके अंदर तीन प्रोसेस होती है। सबसे पहले क्या है? फिल्ट्रेशन। सबसे पहली जो प्रोसेस होती है उसे क्या बोलते हैं? फिल्ट्रेशन बोलते हैं, ठीक है। जो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस है वो कहाँ पे होती है? आपके ग्लोमेरुलस और बोमन कैप्सूल के बीच में। क्या होती है यहाँ पे? फिल्ट्रेशन की प्रोसेस होती है। किसकी प्रोसेस होती है? फिल्ट्रेशन की प्रोसेस होती है। उसके बाद में बात करते हैं सिलेक्टिव अब्जॉर्प्शन। क्या आता है उसके बाद में? सेकंड पॉइंट आपका selective absorption. Selective absorption, selective absorption का मीन्स है सेलेक्ट करके उनको क्या करना है? अब्जॉर्ब करना है। हमें जो भी पार्टिकल्स है उनको क्या करना है? सेलेक्ट करके क्या करना? अब्जॉर्ब करना, ठीक है। और थर्ड होता है आपका ट्यूबरकुलर, ट्यूबरकुलर सिक्रेशन, and excretion, and excretion, ये प्रोसेस होती है, ठीक है। क्या क्या होगी? सबसे पहले क्या होगा? फिल्ट्रेशन होगा। सबसे पहले क्या होगा? फिल्ट्रेशन की प्रोसेस होगी। आगे हम पढ़ेंगे जो भी आपका फिल्ट्रेशन का प्रोसेस है। अ, सबसे पहली प्रोसेस कौन सी होगी आपकी? फिल्ट्रेशन की होगी। सेकंड कौन सी होगी? अब्जॉर्प्शन की प्रोसेस होगी। और थर्ड कौन सी होगी इसके अंदर? ट्यूबरकुलर सिक्रेशन एंड एक्सक्रेशन। दो तीन प्रोसेस होती है। अब इन तीन प्रोसेस को पढ़ते हैं। पहली जो प्रोसेस है उसका क्या नाम बताया था मैंने? फिल्ट्रेशन। तो इसका नाम है glomerulus filtration, glomerulus filtration, glomerulus filtration. Filtration का मीन्स है कि मैंने आपको अभी एक डायग्राम बताया था कि उनके अंदर क्या हो रहा था, इफरेंट एंड अफरेंट आर्टेरियोल्स आ रहे थे। उनके अंदर क्या हो रहा था? इफरेंट एंड अफरेंट आर्टेरियोल्स आ रहे थे, ठीक है। ये इफरेंट आर्टेरियोल्स आ रहा था यहां से, और यहां से अफरेंट आर्टेरियोल्स क्या हो रहा था, जा रहा था, ठीक है। लेकिन हमने पिछली क्लास में क्या पढ़ा था, हमने पिछली क्लास में क्या पढ़ा था कि आपका जो भी आर्टेरियोल्स का डायमीटर होता है, जो भी आर्टेरियोल्स का डायमीटर होता है वो क्या होता है, ज्यादा होता है। वो क्या होता है, ज्यादा होता है। किसकी तुलना में? आपके इफरेंट्स की तुलना में, आपके एफरेंट्स आर्टेरियोल्स की तुलना में क्या होता है, ज्यादा होता है, ठीक है। अब, अब बात करते हैं कि एक पाइप है या ट्यूब है जिनका डायमीटर वही है थ्री सेंटीमीटर का, इनका डायमीटर क्या है, थ्री सेंटीमीटर का, ठीक है। नेक्स्ट इसके अलावा बात करते हैं कि नेक्स्ट है आगे की जो ट्यूब है उसका डायमीटर क्या है, टू सेंटीमीटर का। इनका डायमीटर क्या है, टू सेंटीमीटर का, ठीक है। इनका डायमीटर क्या बताया था अभी, टू सेंटीमीटर का, हाँ। तो ये डायमीटर है। अब इसमें जो प्रेशर आ रहा है वो क्या है, ज्यादा है। इसका प्रेशर कैसा रहेगा, या नॉर्मल प्रेशर इसका मान लो कितना है, एज ए एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूँ, forty M M of H G, forty M M of H G इसका एग्जाम्पल प्रेशर है, ठीक है। यही जो फ्लूइड है वो किसके अंदर आएगा, ये फ्लूइड आएगा आपके इस ट्यूब के अंदर, ये फ्लूइड इस ट्यूब के अंदर आएगा, इस ट्यूब के अंदर आएगा तो यहाँ पे इनका प्रेशर क्या होगा, फिर इनके अंदर प्रेशर बढ़ेगा, लेकिन यहाँ पे कंप्लीट अमाउंट के अंदर जो भी फ्लूइड है वो जा पाएगा क्या, नहीं जा पाएगा। वो जो भी प्रेशर है, जो भी फ्लूइड है वो इसके अंदर नहीं जा पाएगा। तो यहाँ पे क्या है, अपने ग्लोमेरुलस कैप्सूल क्या है? ग्लोमेरुलस कैप्सूल या बाउमन कैप्सूल यहाँ पे प्रेजेंट है। तो यहाँ पे क्या होगा, कुछ अमाउंट में फ्लूइड यहाँ पे क्या होगा, स्टोर होगा। कुछ अमाउंट में फ्लूइड, ये नहीं बोल रहा कि परमानेंट स्टोर हो रहा है, ये जो स्टोर हो रहा है ये परमानेंट स्टोर नहीं हो रहा है, कुछ टाइम के लिए, ताकि थ्री सेंटीमीटर का डायमीटर है उसको टू सेंटीमीटर में जाने के लिए थोड़ा बहुत टाइम लगता है। हल्का सा जो फ्लूइड है वो क्या रहेगा, आपको बाहर रहेगा, हल्का सा फ्लूइड क्या रहेगा, बाहर रहेगा, ठीक है। उस कंडीशन में क्या होता है, यहाँ पे कुछ कुछ टाइम पीरियड के लिए, एज ए माइनर टाइम के लिए यहाँ पे वाटर स्टोर रहता है, और उस टाइम में क्या होता है, यहाँ पे फिल्ट्रेशन होता है। यहाँ पे क्या होता है, फिल्ट्रेशन होता है, ठीक है। अब मैं आपको डायग्राम डायग्राम बना के बता रहा हूँ, ये तो मैंने आपको एज ए एग्जाम्पल बताया है, ठीक है। हमने पिछली क्लास पिछली वीडियो में क्या पढ़ा था, ये देखो यहाँ पे क्या है, ये आपका नेफ्रॉन है, ठीक है। यहाँ पे एफरेंट आ रहे हैं, एफरेंट जा रहे हैं, एफरेंट आ रहे हैं, एफरेंट जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होती है, माइनर कैपिलरीज होती है। क्या होते हैं यहाँ पे, माइनर कैपिलरीज होते हैं, ठीक है। या ये क्या है, कैपिलरीज है या ब्लड वेसल्स यहाँ पे होती है। यहाँ पे इसके नीचे क्या है, आपके नेफ्रॉन है। नेफ्रॉन का कौन सा पार्ट प्रेजेंट है इसके नीचे, नेफ्रॉन का कौन सा पार्ट प्रेजेंट है इसके नीचे, ग्लोमेरुलस, बोवन कैप्सूल या ग्लोमेरुलस यहाँ पे प्रेजेंट है। यहाँ पे मैंने बताया थी आपको इसकी दो लेयर प्रेजेंट होती है, यहाँ पे इसकी दो प्रेजेंट लेयर, दो लेयर प्रेजेंट होती है, और इनके अलावा कुछ सेल्स प्रेजेंट होती है, उसको क्या बोलते हैं, दो लेयर बताए थे मैंने आपको। एक तो कौन सी हो गई, पेराइटल, कौन सी बताई थी मैंने आपको, एक तो पेराइटल बताई थी, एक कौन सी बताई थी आपको, विसरल लेयर बताई, विसरल बताई थी, दो मेम्ब्रेन बताई थी, ठीक है, दो मेम्ब्रेन मैंने आपको बताई थी। और इस मेम्ब्रेन के अलावा यहाँ पे कुछ अमाउंट में क्या प्रेजेंट रहते हैं, इन मेम्ब्रेन के अलावा यहाँ पे कुछ अमाउंट में सेल्स प्रेजेंट रहती है, बताया था मैंने। यहाँ पे क्या रहती है, सेल्स प्रेजेंट रहती है, और ये सेल्स का काम क्या होता है, इस सेल्स का काम क्या होता है, फिल्ट्रेशन करवाना, ठीक है, अब्जॉर्प्शन करवाना। क्या काम होता है, अब्जॉर्प्शन करवाने का काम होता है। इस सेल का क्या नाम बताया था मैंने आपको, पोडोसाइट्स। क्या नाम बताया था। और इन पोडोसाइट्स के बीच में, इन पोडोसाइट्स के बीच में क्या है, माइनर स्पेस प्रेजेंट है। इन पोडोसाइट्स के बीच में माइनर स्पेस प्रेजेंट होता है, जिनका डायमीटर होता है 0.1 माइक्रोमीटर, 0.1 माइक्रोमीटर इनमें स्पेस प्रेजेंट होता है। और ये जो 0.1 माइक्रोमीटर स्पेस प्रेजेंट होता है, इन्हीं स्पेस को क्या बोलते हैं अपन, पोर। क्या बोलते हैं इसको अपन, पोर बोलते हैं। और इन्हीं स्पेस के थ्रू क्या आता है, यहाँ का जो भी फ्लूइड है वो किसके अंदर आता है, आपके बाउमन कैप्सूल के द्वारा ट्यूबुल्स के अंदर आता है। तो ये तो प्रोसेस इसके अंदर होती है, ठीक है। अब बात करते हैं ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन पढ़ रहे हैं, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन पढ़ रहे हैं। तो ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन के अंदर किसको बोलोगे, वो प्रोसेस जो एक मिनट के अंदर जितना फ्लूइड को क्या कर रही है, फिल्टर कर रही है। किससे, आपके जो भी कैपिलरीज है, यहाँ पे जो भी कैपिलरीज है इनसे आपका बाउमन कैप्सूल जितना ब्लड रिसीव कर रहा है, जितना ब्लड फिल्टर कर रहा है, उसको क्या बोलते हैं आपका ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन। इसको अल्ट्रा, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी जो भी इसमें मेजरमेंट आएगा वो पर मिनट में आएगा, पर मिनट में आएगा। कितना आएगा, पर मिनट में आएगा। जीएफआर का नाम सुना आपने, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट। क्या होती है ये, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट। मींस आपका ग्लोमेरुलस है वो एक मिनट के अंदर कितना फ्लूइड को क्या कर रहा है, फिल्टर कर रहा है, जिनकी नॉर्मल वैल्यू होती है 125 ml पर मिनट, 125 ml पर मिनट। और अगर इसमें लीटर में अगर बात करते हैं, 24 आवर्स की अगर बात करते हैं तो 180 लीटर पर 24 आवर्स या पर डे क्या करता है आपका बाउमन कैप्सूल ब्लड को क्या करता है, फिल्टर करता है। चौबीस घंटे में कितना कर रहा है, 180 लीटर पर 24 आवर्स के अंदर। और अगर एमएल की बात करते हैं, पर मिनट की बात करते हैं, तो 125 ml पर मिनट के अकॉर्डिंग ये क्या करता है, फिल्ट्रेशन करता है, ठीक है। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसे मेंटेन किसके द्वारा होता है। नेक्स्ट है कि जो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस होती है वो किस किसके अकॉर्डिंग होगी, यहाँ पे कौन कौन सा प्रेशर काम कर रहा है, उसको बोलते हैं नेट फिल्ट्रेशन रेट। क्या बोलते हैं इसको, नेट फिल्ट्रेशन रेट। और नेट फिल्ट्रेशन रेट काउंट करने का एक फॉर्मूला है, glomerulus, glomerulus hydrostatic, glomerulus hydrostatic pressure, glomerulus hydrostatic pressure minus कौन सा होता है, blood colloid, blood colloid hydrostatic pressure, blood colloid hydrostatic pressure नेक्स्ट कौन सा आता है आपका? Filtrate, filtrate hydrostatic pressure, filtrate hydrostatic pressure. ये तीन, ये फॉर्मूला होता है। मीन्स इसको हम अगर शॉर्ट में लिखें तो शॉर्ट में लिखने के लिए कौन सा है? G H P, G H P minus C H P, colloid hydrostatic pressure, colloid hydrostatic pressure है ये, ठीक है। Then filtrate hydrostatic pressure F H P, ये इसका क्या है शॉर्ट में। किसका फॉर्मूला है ये? नेट फिल्ट्रेशन रेट का। किसका फॉर्मूला है ये? नेट फिल्ट्रेशन रेट का फॉर्मूला है। अब इसको हम अगर काउंट करते हैं, मेजर करते हैं, तो इसको फॉर्मूला की अगर मेजरमेंट की अगर बात करते हैं तो ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट कौन सी बताई थी मैंने आपको? ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट होती है ये जो आपका जो एफरेंट आर्टेरियोल्स जो फ्लूइड लेके आता है, कौन सा एफरेंट आर्टेरियोल्स जो फ्लूइड लेके आता है, इनके अंदर जो आ, इनका प्रेशर रहता है वो कितना रहता है? 55 mm ऑफ Hg, 55 mm of Hg इनका क्या रहता है? प्रेशर रहता है, ठीक है। तो इन एफरेंट आर्टेरियोल्स या ग्लोमेरुलस के अंदर, ग्लोमेरुलस यहाँ का जो प्रेशर रहता है वो कितना रहता है? 55 mm ऑफ Hg। तो हम क्या कर देंगे यहाँ पे इसको ऐड कर देंगे, ठीक है। तो कितना हो गया ये 155 mm ऑफ Hg। क्या कर रहे हैं? माइनस कर रहे हैं। कौन सा? कोलोइड, कोलोइड हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। क्या निकाल रहे हैं अपन? कोलोइड हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर। अब कोलोइड हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर बताता हूं मैं कि यहाँ पे जो ब्लड प्रेजेंट है, यहाँ पे जो ब्लड प्रेजेंट है उस ब्लड के अंदर कुछ प्रोटीन प्रेजेंट होती है, उस ब्लड के अंदर कुछ अमाउंट में प्रोटीन प्रेजेंट होती है। वो प्रोटीन क्या करती है कि यहाँ का जो ब्लड प्रेजेंट है, आप इसके अंदर जो ब्लड प्रेजेंट है उनको फिल्टर होने से क्या करती है? बचाती है, प्रोटेक्ट करती है। उनको क्या करती है? इसके अगेंस्ट प्रेशर लगाती है। वो यहाँ पे जो भी फाइबर्स या प्रोटीन प्रेजेंट होती है, प्लाज्मा प्रोटीन जिसको बोलते हैं, ये काम क्या करती है? इसके अगेंस्ट काम करती है कि ब्लड क्या ना हो आपके बाउमन कैप्सूल के अंदर इंटर ना करे। यहाँ का जो ब्लड है वो बाउमन कैप्सूल के अंदर इंटर ना करे, इसके लिए क्या करती है वो अपोजिट डायरेक्शन में क्या लगाती है? प्रेशर लगाती है। और वो प्रेशर की काउंट कितनी होती है? वो प्रेशर की काउंट होती है, वो प्रेशर की काउंट होती है 30 mm ऑफ Hg। कितनी होती है? 30 mm ऑफ Hg। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं कि इसके अंदर आपके जो भी ये बाउमन कैप्सूल है, ये क्या है? बाउमन कैप्सूल है, ठीक है। कैप्सूल हो गया, यहाँ पे क्या होता है? पीसीटी। यहाँ पे क्या है? पीसीटी। पीसीटी ने क्या कर दिया? बहुत सारे ऐसे वेस्ट को क्या करते हैं? फिल्ट्रेट कर दिया, या फिर बाउमन कैप्सूल से क्या आ गया? बहुत सारा फिल्ट्रेट आ गया। फिल्ट्रेट तो आता ही है क्योंकि सेलेक्टिव परमेबल मेम्ब्रेन है, सेलेक्टिव मेम्ब्रेन है जो सेलेक्ट करके कुछ तो मटेरियल आ रहा है, जैसे इलेक्ट्रोलाइट्स हो गए, कुछ ग्लूकोज हो गए, अमाइनो एसिड हो गए, वो तो क्या आ गए यहाँ पे आ गए, ठीक है ना। वो फिल्ट्रेट क्या करेंगे, वो फिल्ट्रेट आप तो आगे दूसरों को आने से क्या करेंगे, रोकेंगे। आप तो आगे दूसरों को आने से रोकेंगे। और इनका जो प्रेशर होता है वो कितना होता है, इनका प्रेशर होता है 50 mm ऑफ एच जी। कितना होता है, 50 mm ऑफ एच जी। अब निकालो नेट फिल्ट्रेशन रेट, अब निकालते हैं कि नॉर्मल फिल्ट्रेशन की जो प्रोसेस होती है वो कितनी होती है। तो नेट फिल्ट्रेशन प्रोसेस है कि आपका ग्लोमेरुलस हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कितना होता है, 55 mm ऑफ एच जी। आपका कोलोइड हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर जिसको ब्लड ऑस्मोटिक प्रेशर बोलते हैं, ब्लड ऑस्मोटिक प्रेशर बोलते हैं, ठीक है, वो कितना होता है 30 mm ऑफ एच जी। और आपके फिल्ट्रेट हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कितना होता है, 15 mm ऑफ एच जी, ठीक है। इनको हम काउंट करते हैं, ठीक है ना। तो निकालो, ये काउंट कितनी हो गए आपके 45 और ये कितने हैं 55। अगर नेट फिल्ट्रेशन रेट अगर हम इसमें निकालते हैं तो कितनी आएगी, 10 mm ऑफ एच जी। 10 mm ऑफ एच जी क्या है आपके ग्लोमेरुलस की क्या है, ज्यादा है। आपके ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट की यहाँ पे 10 mm क्या है, ज्यादा है। ज्यादा है तो मीन्स आपका जो भी इसके अगेंस्ट जो प्रेशर लग रहा है, आप इसके अगेंस्ट जो प्रेशर लग रहा है वो प्रेशर क्या है, 10 mm ऑफ एच जी क्या हो गया, कम हो गया। यहाँ पे इसके अगेंस्ट जो प्रेशर लग रहा है वो क्या हो गया, 10 mm ऑफ एच जी क्या हो गया है, कम हो गया है। और ये 10 mm ऑफ एच जी कम होने की, की वजह से कुछ पार्टिकल्स क्या हो जाते हैं, इसके अंदर इंटर कर जाते हैं। कुछ पार्टिकल्स इसके अंदर क्या हो जाते हैं, इंटर कर जाते हैं। अब वो मैं बताता हूं आपको कौन कौन से पार्टिकल्स इसके अंदर इंटर करते हैं, कौन कौन से पार्टिकल्स इसके अंदर इंटर करते हैं। तो उस पार्टिकल्स के अंदर बात करते हैं कि ऑल प्लाज्मा, प्लाज्मा क्या होती है, प्लाज्मा होती है कि ये क्या है, ब्लड है। ये ये क्या है, ब्लड है, ठीक है। ये एक टेस्ट ट्यूब है, टेस्ट ट्यूब के अंदर यहाँ पे ब्लड है। ब्लड में से हम क्या करते हैं, ब्लड सेल को रिमूव कर लेते हैं। किसको रिमूव कर रहे हैं अपन, ब्लड सेल को। इसमें से क्या करेंगे हम, ब्लड सेल को हम क्या कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं। और ब्लड सेल के साथ में और किसको, ब्लड सेल को रिमूव करेंगे और जो रिमेनिंग पोर्शन बचता है वो कौन सा होता है, प्लाज्मा। रिमेनिंग पोर्शन बचता है उसको क्या बोलते हैं अपन, प्लाज्मा। मीन्स आप आ, सीरम या ब्लड, सीरम या ब्लड, ठीक है। तो ब्लड में से आप क्या कर रहे हो, माइनस निकाल क्या रहे हो, ब्लड सेल। क्या निकाल रहे हो, ब्लड सेल। तो इसको क्या बोलते हैं अपन, प्लाज्मा। क्या बोलते हैं इसको, प्लाज्मा, ठीक है। और प्लाज्मा के अंदर भी क्या होती है, प्रोटीन। प्लाज्मा के अंदर अभी भी क्या प्रेजेंट है, प्रोटीन है। और ये प्रोटीन क्या करती है, ब्लड को क्लॉट होने से प्रिवेंट कर, ब्लड को क्लॉटिंग में हेल्प करती है। क्या काम करती है, ब्लड को क्लॉटिंग में हेल्प करती है। तो अपन क्या करेंगे कि हमारे पास में जो ब्लड आ रहा है, जो ब्लड आ रहा है उस ब्लड के अंदर जो भी ब्लड सेल है, जो ब्लड सेल है वो, और प्लाज्मा के अंदर भी प्लाज्मा प्रोटीन, प्लाज्मा के अंदर भी प्लाज्मा प्रोटीन, ये क्या नहीं होती है, कभी भी फिल्ट्रेट नहीं होती है। ये दोनों क्या नहीं होती है, फिल्ट्रेट नहीं होती है। क्यों नहीं होती है? क्योंकि एक तो सेलेक्टिव परमेबल मेम्ब्रेन है, ग्लोमेरुलस पे क्या है, सेलेक्टिव परमेबल मेम्ब्रेन है। सेकंड, इनके जो साइज है, इनका डायमीटर क्या होगा, ज्यादा होगा। इनका डायमीटर क्या होगा, ज्यादा होगा। इनकी वजह से जो भी फिल्ट्रेट सब्सटेंस आ रहा है वो कौन कौन सा आ रहा है, except all substance are enter in the glomerulus capsule या बाउमन कैप्सूल, एक्सेप्ट किसको छोड़ के, आपकी प्लाज्मा प्रोटीन को छोड़ के और ब्लड सेल को छोड़ के। ना तो उसमें ब्लड सेल आ रही है, ना आपकी प्लाज्मा प्रोटीन आ रही है। इसके अलावा जो भी मटेरियल है वो किसके अंदर आएगा, आपकी, अ, जो भी बाउमन कैप्सूल है इसको फिल्ट्रेट करके आ रहा है, ठीक है। किसको छोड़ रहा है, प्लाज्मा प्रोटीन और ब्लड सेल। किसको छोड़ रहा है, प्लाज्मा प्रोटीन और ब्लड सेल। क्यों छोड़ रहा है, क्योंकि इनका डायमीटर क्या है, ज्यादा है। ये, ये क्या है, मैक्रो न्यूट्रिएंट है। क्या है ये, एक मैक्रो न्यूट्रिएंट है, ठीक है। नेक्स्ट है आता का क्या क्या है इसके अंदर। नेक्स्ट बात करते हैं इसके अंदर आता क्या क्या है, ठीक है। तो उसको काउंट करते हैं, क्या कौन सा आता है, sodium, potassium, chloride, water, bicarbonate, bicarbonate, ये मटेरियल क्या होता है इसके अंदर आता है। इसके अलावा और कौन कौन सा आता है, ग्लूकोज, ग्लूकोज आता है। ग्लूकोज के अलावा क्या आता है इसमें, अमाइनो एसिड। क्या आता है इसके अंदर, अमाइनो एसिड आता है। और क्या आता है इसके अंदर, यूरिया, यूरिया। और क्या आता है इसमें, यूरिक एसिड। क्या आता है अपना, यूरिक एसिड। और क्या आता है, जो भी बाइल पिगमेंटेशन, जो भी, अ, एरिथ्रोलाइसिस की प्रोसेस होती है, ठीक है ना, उस कंडीशन के दौरान जो भी बाइल्स है वो सब इसके अंदर आते हैं। और इस, इसके अलावा कुछ पार्टिकल्स किसके आते हैं, सम ड्रग्स। किसके पार्टिकल्स आते हैं, सम ड्रग्स। ड्रग्स के क्यों, क्योंकि आपकी जो यूरिन है या आपकी जो सॉरी, किडनी है, किडनी एक मेन ऑर्गन होता है ड्रग को एक्सक्रीट करने का। सबसे ज्यादा जो ड्रग है वो एक्सक्रीट किसके द्वारा होती है, किडनी के द्वारा होती है। किसके द्वारा होती है, किडनी के द्वारा होती है। तो ये पार्टिकल्स क्या आएंगे, फिल्टर होके आएंगे, ठीक है। तो मैंने, अ, जीएफआर बता दी, जीएफआर नॉर्मल कितनी होती है, 125 होती है, ठीक है। और नेट फिल्ट्रेशन रेट मैंने आपको बता दी, नेट फिल्ट्रेशन रेट कितनी होती है, नेट फिल्ट्रेशन रेट कितनी होती है, 10 M M of S G, 10 M M of S G होती है। फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया, फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया। फॉर्मूला क्या होता है, glomerulus hydrostatic pressure minus blood colloid hydrostatic pressure then filtrate hydrostatic pressure, filtrate hydrostatic pressure, ठीक है। ये क्या होता है, नेट फिल्ट्रेशन काउंट करने का फॉर्मूला होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, इसके अंदर नेट फिल्ट्रेशन रेट का आपने मेजरमेंट कर लिया कि इसका कौन आपका ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कित-, कितना होता है, 55 एम एम ऑफ एच जी होता है, ठीक है। आपका जो भी कोलोइड हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कितना होता है, 30 एम एम ऑफ एच जी होता है। आपका फिल्ट्रेट हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कितना होता है, 50 एम एम ऑफ एच जी होता है, ठीक है। इनका मेजरमेंट किया तो इसका अंदर हमने क्या देखा कि इसका जो भी 10 एम एम ऑफ एच जी है, इसके अंदर 10 एम एम ऑफ एच जी क्या है, आपको ग्लोमेरुलस का जो भी प्रेशर है वो आपको ज़्यादा मिलेगा। अगर वो ज़्यादा मिलेगा तो उस कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पे बहुत सारे पार्टिकल्स इसके अंदर क्या कर जाएंगे, इंटर कर जाएंगे। क्या कर जाएंगे, वो इंटर कर जाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि आपका जो आप, मैंने आपको बता दिया कि जीएफआर कितनी होती है, 125। जीएफआर कितनी होती है, जीएफआर मैंने आपको बता दी 125 एम एल पर मिनट, 125 एम एल पर मिनट हो गई, ठीक है। अगर तो पूरे दिन की बात करते हैं, 24 आवर्स के इसमें अगर बात करते हैं तो कितनी हो गई, 180, कितनी हो गई, 180 पर डे या फिर 24 आवर्स के अंदर। तो इतना तो ब्लड, आ, इतना तो यूरिन पास आउट करते नहीं है, और 180 यूरिन पास आउट थोड़ी होता है, नहीं होता है। इसलिए आपकी जीएफआर की 1% जो आपका जीएफआर है उसका 1% क्या होता है, यूरिन में कन्वर्ट होता है। टोटल जीएफआर का 1% ही आपका वेस्ट है या जो भी मटेरियल है या सब्सटेंस है वो किस में कन्वर्ट होते हैं, यूरिन के अंदर कन्वर्ट होते हैं। बाकी 99%, 99% जो सब्सटेंस है वो वा-, वापस क्या हो जाते हैं, रीअब्जॉर्ब हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, वो वापस रीअब्जॉर्ब हो जाते हैं। किसके द्वारा होते हैं, ट्यूबल्स के द्वारा। किसके द्वारा होते हैं, ट्यूबल्स के द्वारा वापस रीअब्जॉर्ब हो जाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन। क्या हो गया ये, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन। इसके अलावा बात करते हैं इसका सेकंड पॉइंट। सेकंड पॉइंट है selective reabsorption. Selective reabsorption, selective reabsorption. अब सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन में क्या है कि जिनको, आ, बॉडी में जितनी नीड है उनके अकॉर्डिंग क्या करना है, अपन को सब्सटेंस को क्या करना है, अब्जॉर्ब करना है। बॉडी में नीड के अकॉर्डिंग क्या करना है, सब्सटेंस को अब्जॉर्ब करना है। वो क्या है, सिलेक्टिव, सेलेक्ट करके, क्या नीड के अकॉर्डिंग सिलेक्ट करके जो भी सब्सटेंस, अ, फ्लूइड के अंदर या, अ, आप ट्यूबल्स के अंदर जो फिल्ट्रेट होके आ रहा है उनमें से जो भी रिक्वायर है बॉडी को जितनी जिनकी जरूरत है उनको क्या कर रहा है, सिलेक्ट कर रहा है और बाकी को वापस क्या कर रहा है, ट्यूबल्स के अंदर आगे की तरफ फॉरवर्ड कर रहा है, ठीक है।
नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर तो अच्छी तरह से आने लग गई होगी मेरे हिसाब से, ठीक है। हाँ, तो यहाँ के इसके अलग अलग पार्ट बताए थे मैंने आपको, पीसीटी, लूप ऑफ हेनले और डीसीटी। ये क्या होते हैं, किसका काम करते हैं? अब्जॉर्प्शन का काम करते हैं। क्या काम करते हैं ये? अब्जॉर्प्शन का काम करते हैं, ठीक है। अब्जॉर्प्शन के अंदर बात करते हैं, मैंने आपको बताया था कि आपका जो पीसीटी है, आपका जो पीसीटी है वो मेजर सबसे ज्यादा जो अब्जॉर्प्शन की प्रोसेस होती है, सबसे ज्यादा जो अब्जॉर्प्शन की प्रोसेस है वो कहाँ पे हो जाती है? आपके पीसीटी के अंदर हो जाती है सबसे ज्यादा। अप्रोक्सीमेटली मैंने कितने बताए थे आपको? 80%। कितने बताए थे मैंने आपको कि 80%, 70 टू 80% तक जो भी अब्जॉर्प्शन होना है वो कहाँ पे हो जाता है? पीसीटी के अंदर हो जाता है। तो पीसीटी के अंदर हो जाता है, तो पीसीटी के अंदर ऐसा क्या होता है? पीसीटी के अंदर ऐसा क्या होता है कि यहाँ पे अब्जॉर्प्शन होता है? पीसीटी के अंदर ऐसा क्या होता है कि यहाँ पे अब्जॉर्प्शन होता है? तो यहाँ पे कुछ स्पेशलाइज्ड सेल प्रेजेंट होती है, कुछ स्पेशलाइज्ड सेल प्रेजेंट होती है, और साथ में और क्या क्या प्रेजेंट होता है यहाँ पे? कुबोइडल एपिथेलियल टिश्यू। क्या प्रेजेंट होता है? कुबोइडल एपिथेलियल टिश्यू। और कुबोइडल एपिथेलियल टिश्यू होता है जिनका काम होता है अब्जॉर्ब करना। कुबोइडल एपिथेलियल टिश्यू है, टिश्यू में पढ़ा होगा आपने कि कुबोइडल एपिथेलियल टिश्यू होता है जो कि क्या काम करता है? अब्जॉर्प्शन करवाने का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पे मोस्टली क्या होता है? मोस्टली अब्जॉर्प्शन की प्रोसेस होती है। मोस्टली क्या होती है? अब्जॉर्प्शन की प्रोसेस होती है। बिकॉज क्यों होती है? क्योंकि आपकी जो भी ट्यूबल्स है, जो भी ट्यूबल्स है किसकी मिलकर बनी हुई होती है? Made up by, made by cuboidal, cuboidal epithelial tissue. किसकी मिलकर बनी हुई होती है? Cuboidal epithelial tissue. और कुबोइडल एपिथेलियल टिश्यू क्या काम करता है? अब्जॉर्प्शन करवाता है। क्या करवाता है ये? अब्जॉर्प्शन करवाता है, ठीक है। और साथ में आपने ये भी पढ़ा है कि जो पीसीटी होती है वहां पे और क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो पीसीटी के अंदर यहाँ पे और मैंने आपको बताया था कुछ माइक्रोविलाई प्रेजेंट होती है। क्या होती है यहाँ पे? माइक्रोविलाई प्रेजेंट होती है। और, और क्या होगा यहाँ पे? माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होगा। और क्या होगा यहाँ पे? माइटोकॉन्ड्रिया भी यहाँ पे प्रेजेंट होगा। माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होगा मीन्स यहाँ पे कोई ना कोई एनर्जी आ रही है, यहाँ पे कोई ना कोई एटीपी का क्या हो रहा है? फॉर्मेशन हो रहा है। माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होगा तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसको एनर्जी की नीड होगी। क्या होगी? इसको एनर्जी की नीड होगी। और इसको एनर्जी की नीड होगी तो यहाँ पे मैंने आपको दो प्रोसेस बताई थी कल, एक्टिव और पैसिव। एक्टिव और पैसिव प्रोसेस, एक्टिव और पैसिव प्रोसेस, इनमें मैंने आपको कल डिफरेंस बताया था। एक्टिव का मीन्स होता है कि यहाँ पे इनको प्रोसेस को कंप्लीट होने में किसकी नीड होती है? एटीपी की। इसको फुलफिल होने या इस प्रोसेस को होने में किसकी नीड होती है? एटीपी की नीड होती है, ठीक है। और एटीपी की नीड होगी मींस इसका जनरल मींस यही हो गया कि इन मॉलिक्यूल्स को, ये जो मॉलिक्यूल्स है वो क्या होंगे? वो low molecules to लो मॉलिक्यूल टू किसकी तरफ मूव होंगे, हाई मॉलिक्यूल की तरफ। लो टू क्या होंगे, हाई मॉलिक्यूल की तरफ क्या होंगे, मूव होंगे। तो आपको भी पता है कि, अ, जो भी है, आप शादी में जाते हो, आप शादी में जाते हो, शादी में खाना खाते हो, तो एक तो आप उसके पास में जाते हो, वेटर के पास में जाते हो जहां पे बहुत सारी भीड़ है, वहां पे बहुत सारी भीड़ है, तो आपको कुछ प्लेट में कुछ, अ, लेने के लिए किसकी जरूरत पड़ेगी, एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, उसमें आपको घुसना पड़ेगा, उसमें आपको घुसना पड़ेगा, उसके लिए आपको किसकी जरूरत पड़ती है, आपको एनर्जी की नीड होती है, ठीक है। अगर इसके अपोजिट अगर बात करते हैं, एक ऐसा वेटर है जो भी आराम से बैठा है, आराम से बैठा, उसके पास में कोई नहीं जा रहा है, जैसे कोई भी चपाती वाला, ठीक है, तो वो आराम से बैठा, उसके पास में कोई भी नहीं जा रहा है, तो अगर आप उसके पास में जाओगे तो आपको कोई भी एनर्जी की नीड होगी क्या? आप गए, आपको जितना चाहिए उतना ले लिया और वापस उसको क्या कर दिया, वहीं पर छोड़ के आ गए, ठीक है। लेकिन आप जितने भीड़ वाले एरिया में जाते हो, वो वहां पे जाते ही आपको क्या, किसकी नीड होगी, आपको एनर्जी की नीड होगी। तो सेम कंडीशन होगी, लो मॉलिक्यूल टू आप हाई मॉलिक्यूल की तरफ क्या होगे, मूव होगे, तो उस कंडीशन में आपको किसकी नीड होगी, एटीपी की। एटीपी की नीड होगी, जो क्या होती है आपकी एक्टिव प्रोसेस होती है। पैसिव के अंदर बात करते हैं तो पैसिव के अंदर क्या होगा, high molecule to high molecule to low molecule, high molecule to low molecule की तरफ क्या होना है, मूव करना है। हाई टू लो की तरफ आप मूव करोगे, उसमें आप में क्या होगी, एटीपी की नीड नहीं होगी, इसमें क्या नहीं होगी, no need ATP, no need ATP, need ATP. तो ये प्रोसेस होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दो प्रोसेस देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पे माइक्रोविलाई एंड माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है, जो भी एक्टिव एंड पैसिव प्रोसेस करवाता है। क्या काम करवाता है, एक्टिव एंड पैसिव प्रोसेस करवाता है। अब नेक्स्ट इसके अलावा बात करते हैं कि यहाँ पे अब्जॉर्प्शन किस किस का होता है, अब्जॉर्प्शन कौन कौन से पार्टिकल्स का होता है। तो अब्जॉर्प्शन की बात करते हैं एक्टिव के द्वारा, एक्टिव के द्वारा किस किस का अब्जॉर्प्शन होगा, तो एक्टिव के द्वारा अब्जॉर्प्शन होता है यहाँ पे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और बाइकार्बोनेट, और बाइकार्बोनेट। इसके अलावा एक्टिव के द्वारा और किसका अब्जॉर्प्शन होगा, तो एक्टिव के द्वारा होगा आपके glucose, glucose and amino acid, glucose and amino acid, इनका क्या हो रहा है, हंड्रेड परसेंट अब्जॉर्प्शन यहीं पर हो रहा है, इनका हंड्रेड परसेंट अब्जॉर्प्शन यहीं पर हो रहा है, ठीक है। और सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, बाइकार्बोनेट, इनके अलावा कुछ अमाउंट में यूरिक एसिड, यूरिक एसिड और यूरिन, इनका भी क्या हो रहा है, फिर से अब्जॉर्प्शन हो रहा है। यहाँ पे यूरिन और यूरिक एसिड का भी क्या होगा, कुछ अमाउंट में अब्जॉर्प्शन होगा। अब पैसिव की अगर बात करते हैं, पैसिव के अंदर क्या होगा, हाँ, पैसिव के अंदर बात करते हैं तो पैसिव के अंदर क्या क्या होगा, पैसिव प्रोसेस के द्वारा, पैसिव प्रोसेस के द्वारा क्या होगा, पैसिव प्रोसेस के द्वारा आपकी वाटर, वाटर एंड क्लोराइड का क्या होगा, क्लोरीन का क्या होगा, यहाँ पे अब्जॉर्प्शन होगा। वाटर एंड क्लोरीन का यहाँ पे क्या हो रहा है, अब्जॉर्प्शन हो रहा है, ठीक है। तो ये काम हो गया आपके पीसीटी का। पीसीटी का क्या हो गया, ये पीसीटी को वापस एक बार रिवाइज कर लो। फिल्ट्रेशन रेट आपके समझ में आ गई अच्छी तरह से। फिल्ट्रेशन रेट में आपने क्या पढ़ा है कि आ, जो भी सिलेक्टिव है उसके अंदर प्रेशर के अकॉर्डिंग क्या हो रहा है, फिल्टर होके आ रहा है। और नेक्स्ट आपने जीएफआर पढ़ लिया, एनएफआर पढ़ लिया, नेट फिल्ट्रेशन रेट पढ़ ली, ग्लोमेरुलर। नेक्स्ट है इसके अलावा हाँ सेलेक्टिव अब्जॉर्प्शन। आपने क्या पढ़ा है, सेलेक्टिव अब्जॉर्प्शन। सेलेक्टिव अब्जॉर्प्शन क्या होता है कि इसके अंदर जिनको भी सिलेक्ट करना है, जितनी बॉडी को नीड है उनके अकॉर्डिंग क्या करना है, जो भी सब्सटेंस है उनको सेलेक्ट करके हमें वापस क्या करना है, रीअब्जॉर्ब करना है। क्या करना है हमको, रीअब्जॉर्ब करना है, ठीक है। तो पीसीटी क्या क्या काम करती है, पीसीटी में ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से अब्जॉर्प्शन होता है। तो मैंने आपको ट्यूबुलर पढ़ाया था, नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर पढ़ा रहा था, उसमें पढ़ाया था ट्यूबुलर। ट्यूबुलर के अंदर मैंने आपको तीन ट्यूब्स के बारे में बताया था। तीनों ही ट्यूब्स क्या काम करती है, तीनों ट्यूब किसकी बनी हुई होती है, आपके कुबोइडल एपिथेलियल टिश्यू की। तीनों ही ट्यूब क्या होती है, कुबोइडल एपिथेलियल टिश्यू की मिलकर बनी हुई होती है, ठीक है। और कुबोइडल एपिथेलियल टिश्यू जिनका काम होता है अब्जॉर्प्शन, जिनका क्या काम होता है, अब्जॉर्प्शन करवाना। लेकिन आपको पीसीटी है, पीसीटी के अंदर और ऐसा क्या प्रेजेंट होता है कि यहाँ पे जो भी प्रोसेस होती है वो स्पीडली होती है, ज्यादा होती है। तो इसके अंदर ऐसा क्या होता है, इसके अंदर माइक्रोविलाई एंड माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है। माइक्रोविलाई एंड माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होता है जो कि एटीपी का प्रोड्यूस करता है, ठीक है। नेक्स्ट है एटीपी। अब एटीपी आपको किसके लिए नीड होगी, अब्जॉर्प्शन करवाने के लिए। तो यहाँ पे दो टाइप की प्रोसेस होती है, एक को बोलते हैं एक्टिव प्रोसेस, सेकंड को बोलते हैं passive process. Active and passive process बोलते हैं। एक्टिव, एक्टिव का मीन्स हो गया लो मॉलिक्यूल को हाई मॉलिक्यूल की तरफ क्या करना है, मूव करना है। लो मॉलिक्यूल को हाई मॉलिक्यूल की तरफ या low concentration to high concentration को क्या करना है, मूव करना है। उस टाइम में किसकी नीड होगी अपन को, एक्टिव प्रोसेस की। किसकी नीड होगी, एक्टिव प्रोसेस की। जो ट्यूब के अंदर प्रेशर रहेगा वो या मॉलिक्यूल्स की कंसंट्रेशन रहेगी वो क्या रहेगी, लो रहेगी। और जो भी आपकी ब्लड वेसल्स है वहां पे कंसंट्रेशन कैसी रहेगी, हाई रहेगी। अगर वो हाई कंसंट्रेशन रहेगी तो इनको उनके अंदर इंटर करने के लिए किसकी नीड होगी, एटीपी की। किसकी नीड होगी, एटीपी की नीड होगी। लेकिन पैसिव के अंदर बात करते हैं तो यहाँ पे उनको अब्जॉर्ब करवाने के लिए कोई भी एटीपी की नीड नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि ये मॉलिक्यूल है low concentration to high concentration की तरफ मूव कर रहे हैं। नेक्स्ट है पैसिव के द्वारा आपके वाटर एंड क्लोराइड का क्या होता है, अब्जॉर्प्शन होता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं लूप ऑफ हेनले। नेक्स्ट बात करते हैं लूप ऑफ हेनले।
Loop of Henle, loop of Henle मैंने आपको बताया दो टाइप का होता है, ascending and descending, ascending and descending, ठीक है। और ये और आपका लूप ऑफ हेनले काम करता है एल्डोस्टेरोन पे, किस पे काम करता है? एल्डोस्टेरोन पे। एल्डोस्टेरोन का काम क्या होता है? सोडियम का अब्जॉर्प्शन करवाना। क्या काम होता है? सोडियम का अब्जॉर्प्शन करवाना, ठीक है। और इसके बाद में बात करते हैं आपके डीसीटी पे, तो डीसीटी पे डीसीटी काम करता है एडीएच पे। किस पे काम करता है? एडीएच पे। और एडीएच ओनली फॉर वाटर, किस पे काम करता है? वाटर के अब्जॉर्प्शन एंड एक्सक्रीशन, वाटर के अब्जॉर्प्शन एंड एक्सक्रीशन पे काम करता है। और साथ में और क्या क्या काम करवाता है? पोटेशियम। क्या काम करवाता है? पोटेशियम को एक्सक्रीशन करवाने में हेल्प कर, सॉरी पोटेशियम का अब्जॉर्प्शन करवाने में हेल्प करता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि अब आप तो जो भी फिल्ट्रेशन की प्रोसेस है या ब्लड वेसल्स है वो कहाँ पे आ रहे थे? बाउमन कैप्सूल के अंदर आ रही थी, वहां पे एफरेंट आर्टेरियोल्स जा रही थी। लेकिन ऐसा क्या कौन सी प्रोसेस हो रही है जिसकी वजह से आके अब्जॉर्प्शन कहाँ हो रहा है? तो मैंने आपको बताया था कि जो नेफ्रॉन है, नेफ्रॉन के अंदर जो भी ट्यूबरकुलर स्ट्रक्चर है उनके अंदर माइनर कैपिलरीज प्रेजेंट होती है। माइनर कैपिलरीज या माइनर ब्लड वेसल्स वहां पे क्या रहती है? प्रेजेंट रहती है। वासा रेक्टा एंड पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज बताया था, वासा रेक्टा एंड पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज ये क्या काम करती है? इनके अंदर जिनकी नीड नहीं है, जिन सब्सटेंस की इनके अंदर नीड नहीं है, उनको क्या कर देती है? इनके अंदर वापस क्या कर देती है? मूव करवा देती है। वापस उनको अंदर क्या करवा देती है? अब्जॉर्ब करवा देती है। आपकी जो भी ट्यूबरकुलर है, रीनल ट्यूबल्स है, वो क्या करती है? इनको अंदर जिनकी नीड नहीं है उनको वापस क्या कर देती है? आपकी ब्लड वेसल्स के अंदर अब्जॉर्ब करवा देती है। क्यों? क्योंकि आपकी ट्यूबवेल्स हर एक स्ट्रक्चर की किसकी बनी हुई होती है? क्यूबॉइडल एपिथेलियल टिश्यू की मिलकर बनी हुई होती है। वहां पे अब्जॉर्प्शन हर प्रोसेस पे प्रेजेंट होता है। डीसीटी की अगर और बात करते हैं तो डीसीटी और क्या काम करता है कि आपकी ब्लड वेसल्स में से आगे एक्सक्रेशन में पढ़ लेंगे वो तो, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद में कलेक्टिंग डक्ट। कलेक्टिंग डक्ट क्या होता है? कलेक्टिंग डक्ट ओनली फॉर क्या करता है? हाइड्रोजन आयन को एक्सक्रेट आउट करता है। हाइड्रोजन आयन को क्या करता है? एक्सक्रेट एंड आउट करता है। नेक्स्ट है last tubercular secretion and excretion, tubercular secretion and excretion, excrete करना, सिक्रेशन एंड एक्सक्रीट करना मींस ट्यूबल्स के अंदर सिक्रेशन किसका हो रहा है? मैंने आपको बताया पीसीटी के अंदर, पीसीटी के अंदर बताया था कि कुछ अमाउंट पार्टिकल्स क्या होते हैं, इसके अंदर कुछ अमाउंट पार्टिकल्स क्या रहते हैं, यूरिक एसिड, यूरिक एसिड और यूरिया, यूरिक एसिड और यूरिया क्या हो जाता है, वापस फिर से अब्जॉर्ब हो जाता है, जिनकी ब्लड में नीड नहीं है। इसके अलावा कुछ ड्रग्स जिनका ग्लोमेरुलस या बाउमन कैप्सूल के द्वारा फिल्टर होकर नहीं आती है, वो सब आपके ब्लड वेसल्स के द्वारा, ब्लड वेसल्स के द्वारा डायरेक्ट एक्सक्रीट कर दिया जाता है। किसके अंदर? ट्यूबुल्स के अंदर। किसके अंदर एक्सक्रीट कर दिया जाता है? ट्यूबुल्स के अंदर। तो ये क्या कर रही है, ट्यूबुल्स के अंदर जो भी आ रहा है तो ये क्या कर रही है, सिक्रेशन कर रही है। आ रहा है उसको क्या कर रही है, सिक्रेशन कर रही है, ठीक है। एक्सक्रीट किसको कर रही है, इसके अंदर फिर से भी अभी बहुत सारे मैंने आपको बताया था, हाइड्रोजन आयन हो गया, आपके पोटेशियम हो गया, इनको भी क्या कर रही है, अब्जॉर्ब करवा रही है, वो क्या हो गया आपके सिक्रेशन के अंदर हो गया। तो एक्सक्रेशन एंड सिक्रेशन में समझ गए, मीन्स अभी भी ब्लड वेसल्स के अंदर बहुत सारे ड्रग्स है जो कि बाउमन कैप्सूल या ग्लोमेरुलस कैप्सूल के द्वारा फिल्टर होकर नहीं आई हुई है, ठीक है। तो उनको अपनी तरफ फिर से क्या कर रही है, ब्लड वेसल्स के द्वारा ट्यूबुल्स के अंदर मूव करवा रही है, ठीक है। तो यह हो गया आपका यूरिन फॉर्मेशन, यह हो गया आपका यूरिन फॉर्मेशन। अब ट्यूबुल्स के बाद में कलेक्टिंग डक्ट, यूरिन फ्लो तो सबको याद होगा शायद, यूरिन फ्लो कि आपका जो भी कलेक्टिंग डक्ट है, कलेक्टिंग डक्ट तक तो याद तक पढ़ लिया आपने। कलेक्टिंग डक्ट एक फाइनल स्टेज होती है जो कि क्या करती है, यूरिन ला यूरिन की कंसंट्रेशन को मेंटेन करती है। क्या करती है, यूरिन की कंसंट्रेशन को मेंटेन करती है, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे जो आपकी जो कलेक्टिंग डक्ट है, कलेक्टिंग डक्ट है वो कहां पे मूव ओपन हो रही है, वो आपके हो रही है रीनल पेपलिया में। कहां पे हो रही है, रीनल पेपलिया के अंदर। और रीनल पेपलिया ये ओपन कहां पे हो रहा है, रीनल पेपलिया है ये ओपन कहां पे हो रहा है, माइनर कैलिक्स के अंदर। कहां पे ओपन हो रहा है, माइनर कैलिक्स के अंदर। कहां पे ओपन हो रहा है, माइनर कैलिक्स के अंदर। और माइनर कैलिक्स है वो कहां पे ओपन हो रही है, आपके मेजर कैलिक्स के अंदर। कहां पे ओपन हो रही है, ये मेजर कैलिक्स के अंदर हो रही है, ठीक है। और फिर से मेजर कैलिक्स ओपन कहां पे हो रहा है, रीनल पेल्विस में। कहां पे हो रहा है, रीनल पेल्विस में, रीनल पेल्विस के अंदर ओपन हो रहा है, ठीक है। और रीनल पेल्विस कहां पे ओपन हो रही है, रीनल पेल्विस हो रही है यूरेटर के अंदर। रीनल पेल्विस कहां पे हो रही है, यूरेटर के अंदर ओपन हो रही है। यूरेटर हम आगे पढ़ेंगे अगली क्लास में, ठीक है। अब बात करते हैं रीनल पेल्विस में ऐसा क्या होता है कि आ, जो भी यूरिन है वो बाहर चला जाता है, ठीक है। तो इसमें बात करते हैं तो इसके अंदर एक सेल प्रेजेंट होती है, इसको बोलते हैं केजल सेल, ठीक है। मैंने आपको उस दिन बाय बाय मिस्टेक गलत बता दिया, ठीक है। वहां पे कजल सेल होती है, ठीक है। ये कजल सेल का काम होता है कि जैसे ही रीनल पेल्विस के अंदर फोर एम एल ब्लड आता है, जो आप रीनल पेल्विस है उनके अंदर फोर एम एल ब्लड आता है, और फोर एम एल ब्लड आते ही उसके अंदर पेरिस्टालसिस मूवमेंट स्टार्ट हो जाते हैं।
पेरिस्टालसिस मूवमेंट स्टार्ट हो जाते हैं। और पेरिस्टालसिस मूवमेंट स्टार्ट होकर ब्लड को किसकी तरफ फॉरवर्ड कर रहा है, यूरेटर की तरफ फॉरवर्ड कर रहा है। और पेरिस्टालसिस मूवमेंट कहाँ तक रहते हैं, यूरिनरी ब्लैडर तक। कहाँ तक रहते हैं, यूरिनरी ब्लैडर तक ये प्रेजेंट रहता है, ठीक है। यह हो गया इसका फ्लो चार्ट। नेक्स्ट है इसके अलावा यूरिन। तो यूरिन पढ़ रहे हैं तो यूरिन के बारे में थोड़ी प्रॉपर्टी के बारे में जान लेते हैं। यूरिन की प्रॉपर्टी के बारे में जान लेते हैं कि यूरिन में ऐसा क्या-क्या होता है। तो इसके अंदर क्या-क्या होता है, यूरिन के नॉर्मल अमाउंट, यूरिन की अमाउंट की अगर बात करते हैं तो यूरिन की अमाउंट होती है कितनी, अप्रोक्सीमेटली डेढ़ लीटर या एक से डेढ़ लीटर, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके कलर की। यूरिन का कलर कैसा होता है, तो पेल येलो कलर। कैसा कलर होता है, पेल येलो कलर हो सकता है, या फिर इसको बोल सकते हैं अंबर कलर। कौन सा कलर होता है, अंबर कलर होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, अगर यूरिन की बात करते हैं तो ये वन आवर्स के अंदर कितना यूरिन का फॉर्मेशन होता है, thirty M L urine पर मीन आवर्स। ये वन आवर्स के अंदर कितना M L urine pass out होता है, सॉरी फॉर्मेशन होता है, थर्टी एम एल पर आवर्स। और इसकी पीएच, पीएच की बात करते हैं तो यूरिन की पीएच होती है four point five to seven point five. कितनी होती है, four point five to seven point five. अगर इनकी एवरेज माने तो सिक्स पॉइंट टू पीएच होती है इसकी। कितनी होती है, सिक्स पॉइंट टू होती है। नेक्स्ट बात करते हैं इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होती है, स्पेसिफिक ग्रेविटी। स्पेसिफिक ग्रेविटी का मीन्स होता है कि ये वाटर की तुलना में कितनी ज्यादा कंसंट्रेट होती है, वाटर की तुलना में कितनी ज्यादा कंसंट्रेट होती है, या वाटर की कंपैरिजन में कितना कंसंट्रेशन में और आपके जो भी फ्लूइड है अदर सॉल्यूशन है उनके कंसंट्रेशन में कितना डिफरेंस आ रहा है, उसको क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक ग्रेविटी बोलते हैं। और इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है one point zero six one, sorry one six two one point zero two five. इसकी क्या होती है, स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कंपोजिशन ऑफ यूरिन। यूरिन के अंदर ऐसा क्या क्या मिला हुआ रहता है, कंपोजिशन ऑफ यूरिन। तो यूरिन के कंपोजिशन के बात करते हैं तो इसमें छियानवे परसेंट क्या रहता है, वाटर। छियानवे परसेंट क्या रहता है, वाटर। टू परसेंट इसमें क्या रहता है, यूरिया। टू परसेंट इसके अंदर क्या रहता है, यूरिया रहता है, ठीक है। और टू परसेंट क्या रहता है, अदर सब्सटेंस। टू परसेंट क्या रहता है इसमें, अदर सब्सटेंस। अब अदर सब्सटेंस के अंदर बात करते हैं कि कौन कौन से हो सकते हैं, तो अदर सब्सटेंस के अंदर होते हैं क्रिएटिनिन, क्रिएटिनिन, इसके अलावा कुछ ड्रग्स, कुछ ड्रग्स, कुछ अमाउंट में ग्लूकोज, कुछ अमाउंट में ग्लूकोज, इसके अलावा ऑक्सीलेट एंड इलेक्ट्रोलाइट्स। और क्या क्या रहते हैं इसमें? Oxalate and electrolytes, oxalate and electrolytes. तो ठीक है, आज के लिए इतना ही काफी है, आगे कल अगली क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.